Hlo everyone, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो आज इस वीडियो में हम पॉलिटिकल साइंस का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज हम पढ़ेंगे brihaspati के बारे में। brihaspati कौन थे, उन्होंने statecraft के बारे में, जस्टिस के बारे में क्या-क्या पॉलिसीज़ दी, क्या-क्या उनकी आइडियोलॉजी थी पॉलिटिक्स के बारे में। ओवरऑल हम ये समझेंगे कि जो brihaspati थे उनके क्या व्यूज़ थे पॉलिटिक्स के बारे में। अच्छा, आपसे अगर मैं पूछूं कि brihaspati का नाम आपने कहाँ सुना है, तो आपके मन में brihaspati शब्द सुनते ही आएगा कि brihaspati एक प्लेनेट का नाम है जिसे इंग्लिश में जुपिटर कहा जाता है। तो हाँ, brihaspati एक प्लेनेट का नाम तो है ही, बट brihaspati प्राचीन समय में, बहुत पुराने टाइम में एक ऋषि भी हुए, ठीक है। एंड उनके जो व्यूज़ थे पॉलिटिक्स के बारे में, उनकी जो आइडियोलॉजी थी स्टेट के बारे में, ठीक है, किंग के बारे में, वो आगे चलकर बहुत ही ज़्यादा फेमस हुई। इसीलिए आज हम उसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो जैसे कि आपको पता ही है, अ, प्राचीन समय में क्या था, देवताओं के भी एक प्रिसेप्टर थे, मतलब कि टीचर थे, गुरु थे। इसी तरीके से जो दैत्य होते थे, राक्षस होते थे, उनके भी एक गुरु थे, ठीक है। तो देवताओं के जो गुरु थे उनको brihaspati कहा गया, एंड जो राक्षस थे उनके जो, अ, प्रिसेप्टर थे उनको क्या कहा गया, उनको कहा गया शुक्राचार्य, ठीक है। तो brihaspati जो है वो क्या थे, उनको देवगुरु भी कहा जाता है, प्रिसेप्टर ऑफ गॉड, ठीक है। brihaspati फाउंडर थे अर्थशास्त्र स्कूल ऑफ इंडिया के, उन्होंने अर्थशास्त्र स्कूल ऑफ इंडिया को फाउंड किया था, ठीक है। brihaspati के अंदर तीन क्वालिटीज़ निहित थी, इम्बाइब का मतलब है उनके अंदर तीन क्वालिटीज़ थी, बृहत, ब्रह्म और महत, ठीक है। भी भोगना था। अगर हम brihaspati सूत्र की बात करें तो brihaspati सूत्र एक छोटी मैनुस्क्रिप्ट है, स्मॉल मैनुस्क्रिप्ट। मैनुस्क्रिप्ट मतलब किसे हाथों से लिखा गया है, ठीक है। इसमें छह इंडिपेंडेंट चैप्टर्स थे। ये पब्लिश हुई थी 1816 में बाय F W Thomas. F W Thomas ने इसको पब्लिश किया था। It contain Niti of Brihaspati in dialogue form to the king of god Indra. ये जो brihaspati सूत्र है इसमें brihaspati एंड इंद्र के बीच में जो बातचीत हुई थी, जो कन्वर्जेशन हुई थी, उसको डायलॉग फॉर्म में लिखा हुआ है, जिसमें brihaspati ने अपनी नीतियों का उल्लेख किया है। जब brihaspati ने इंद्र को, जो कि गॉड ऑफ, जो कि किंग ऑफ गॉड थे इंद्र, ठीक है, जब brihaspati ने इंद्र को अपनी नीतियाँ बताई एंड उनको लेक्चर दिया, तो जो भी डायलॉग थे वो सभी brihaspati सूत्र में इंक्लूड किए गए हैं, ठीक है। Brihaspati defined structure of state, brihaspati ने स्टेट का स्ट्रक्चर भी डिफाइन किया है इसमें brihaspati सूत्र में, ठीक है।
brihaspati जो थे वो एम्फेसाइज करते थे साइंटिफिक एंड मटेरियलिस्टिक अप्रोच को, ठीक है। वो मानते थे हर चीज़ को साइंटिफिकली देखना चाहिए, ठीक है। मटेरियलिस्टिक व्यू पर भी वो जोर देते थे। brihaspati बोलते थे कि जो स्टेट है वो एक लिविंग सिस्टम है, मतलब कि स्टेट जो है वो एक जीता जागता सिस्टम है, ठीक है। brihaspati ने एम्फेसाइज किया प्रिंसिपल ऑफ सोशल वेलफेयर। वो मानते थे कि सोशल वेलफेयर होना चाहिए, मतलब कि हम जिस समाज में रह गए हैं उस समाज में लोगों का भला होना चाहिए, लोगों की भलाई के लिए ही सारे काम करने चाहिए, ठीक है। brihaspati जो थे उन्होंने राजा के लिए भी एक लाइन बोली है, उन्होंने कहा है never try to destroy और even harm your own people. मतलब कि brihaspati जो थे वो किंग के लिए भी एक डायरेक्टिव देते थे, दिशा निर्देश देते थे। वो कहते थे कि कभी भी अपनी प्रजा को परेशान करने की या समाप्त करने के बारे में कभी भी प्रयास मत करो, हमेशा अपनी प्रजा का भला करो, प्रजा का हित करो, ठीक है। Never try to harm your own people, ठीक है। brihaspati ने स्टेट के सात ऑर्गन बताया है। ये जो सात ऑर्गन है ये क्या क्या है चलिए देख लेते हैं। पहला है पृथ्वीपति, ठीक है, मतलब कि राजा। देन अमात्य, अमात्य मतलब कि मिनिस्टर्स। उसके बाद राष्ट्र, राष्ट्र मतलब कि जो कंट्री है, ठीक है, जिस पर राजा रूल कर रहा है उसको राष्ट्र, राष्ट्र कहा गया है, ठीक है। दुर्ग मतलब कि फोर्टिफाइड सिटी, ठीक है, हर कंट्री में फोर्टिफिकेशन किया जाता है ताकि उसको प्रिवेंट किया जा सके, आई मीन प्रोटेक्ट किया जा सके एक्सटर्नल इन्वेजन से, ठीक है। तो यही है दुर्ग, ठीक है, दुर्ग बनाए जाते हैं प्रोटेक्ट करने के लिए, प्रोटेक्शन के लिए, ठीक है। कोष मतलब कि खजाना, दंड मतलब कि आर्मी सोल्जर्स, मित्र मतलब कि दोस्त, ठीक है। तो ये ऑर्गन होते हैं स्टेट के जो कि एक स्टेट को कॉन्स्टिट्यूट करते हैं। अगर एक भी ऑर्गन नहीं होगा तो स्टेट नहीं बन पाएगा। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं पृथ्वीपति। पृथ्वीपति कौन होता है? पृथ्वीपति जो है वो कौन होता था? वो रूलर होता था। रूलर को पृथ्वीपति कहा जाता था, ठीक है। He was related to governance, पृथ्वीपति गवर्नेंस से संबंधित था, ठीक है। अच्छा, पृथ्वीपति के बारे में जब हम पढ़ेंगे तो हमारा मेन जो हमें पता चलेगा वो पता चलेगा कि रूलर जो था उसका क्या रिलेशन होता था अपने लैंड और टेरिटरी से, ठीक है। रूलर्स रिलेशनशिप विद लैंड और टेरिटरी, ठीक है, कि जो राजा है उसका बहुत ही गहन संबंध होता था अपने राज्य से, ठीक है, अपने क्षेत्र से एंड अपने क्षेत्र के लोगों से। रूलर को देखा जाता था as custodian of land and its resources. मतलब ये माना जाता था कि रूलर ही है जो अपनी प्रजा को, अपने कंट्री को प्रोटेक्ट करेगा, उसका कस्टडियन होगा, ठीक है। रूलर को कस्टडियन यानी कि प्रोटेक्टर माना जाता था लैंड का एंड उसके रिसोर्सेज का।
पृथ्वीपति कौन होता था? कस्टडियन ऑफ लैंड, ठीक है। रूलर की ड्यूटी होती थी to govern and protect territory, अपनी टेरिटरी को प्रोटेक्ट करना, उस पर रूल करना। Maintain prosperity and in land, मतलब कि अपने लैंड पर, अपनी स्टेट में, अपनी टेरिटरी में प्रोस्पेरिटी को बनाए रखना। इसके अलावा जो रूलर होता था यानी कि जो पृथ्वीपति होता था उसका काम था कि वो इंश्योर करे सस्टेनेबिलिटी इन इट्स लैंड, मतलब कि उसकी टेरिटरी में वो सस्टेनेबल डेवलपमेंट को इंश्योर करे। सस्टेनेबल डेवलपमेंट तो आपको पता ही होगा कि जितने भी रिसोर्सेज हैं उनका इफेक्टिव यूज़ हो, मिसयूज़ ना हो, ताकि फ्यूचर जनरेशन के लिए भी वो बने रहे, ठीक है। तो उसका काम था ensure sustainability in land and its resources, ठीक है। Prithvipati is not above law, Prithvipati जो है वो कानून से ऊपर नहीं था, वो कानून के अंडर रहकर ही शासन कर सकता था। He is accountable for his action, वो अकाउंटेबल था अपने एक्शंस के लिए, मतलब कि वो जो भी काम करेगा उसके प्रति वो जवाबदेह होगा, ठीक है। किंग को हाईएस्ट अथॉरिटी माना जाता था टू गाइड सोसाइटी, जो सोसाइटी को गाइड करेगा। किंग जो है वो सोर्स होता था सारी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ का। किंग यानी कि जो पृथ्वीपति है वो सोर्स होता था सारी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ का, मतलब कि जितनी भी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ थी वो सारी उसी से आती थी, उत्पन्न होती थी। चलिए नेक्स्ट पढ़ लेते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा अमात्य। अमात्य कौन होते थे? अमात्य होते थे मिनिस्टर्स, हाई रैंकिंग ऑफिशियल्स, ठीक है। ये क्या करते थे? ये एडमिनिस्ट्रेशन में अपना योगदान देते थे। दे सर्व इन एडमिनिस्ट्रेशन, वो काफ़ी अहम भूमिका निभाते थे एडमिनिस्ट्रेशन में, ठीक है, एंड गवर्नेंस में। They use to play crucial role in governance, ठीक है। इसके अलावा वो हेल्प करते थे स्टेट के मैनेजमेंट में, ठीक है। उनकी ड्यूटी क्या थी? जो अमात्य होते थे उनकी ड्यूटी थी मेनली राजा को एडवाइस देना, ठीक है, एडवाइसिंग रूलर या फिर एडवाइजिंग पृथ्वीपति, ठीक है। इसके अलावा जो किंग होता था वो जो भी पॉलिसीज़ बनाता था उसको इम्प्लीमेंट करने का काम भी किसका होता था? अमात्य का, ठीक है। वो एडवाइज़र होते थे, काउंसलर होते थे किंग के, ठीक है। ये देखिए यहाँ पर अमात्य की ड्यूटीज़ लिखी हुई है। अमात्य की ड्यूटीज़ थी एडवाइजरी रोल, काउंस काउंसलर होते थे वो, ठीक है, जो किंग को एडवाइस देते थे, ठीक है, काउंसल करते थे कि किंग को क्या करना चाहिए, ठीक है, काउंसलिंग करते थे किंग की, काउंसलर होते थे। एडमिनिस्ट्रेटिव रोल था उनका, एडमिनिस्ट्रेशन में बहुत ही अहम भूमिका निभा निभाते थे वो, ठीक है। Responsible for day to day administration. इसके अलावा सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो होती थी अमात्य के ऊपर वो थी ट्रस्टवर्दीनेस एंड लॉयल्टी। जो अमात्य होता था यानी कि जो मिनिस्टर होता था उससे ये उससे ये एक्सपेक्ट किया जाता था कि वो राजा के प्रति लॉयल रहे, ठीक है, ट्रस्टवर्दी रहे, ठीक है, लॉयल टुवर्ड्स रूलर्स। अकाउंटेबिलिटी, ये जो मिनिस्टर्स होते थे ये भी अकाउंटेबल होते थे, ठीक है, accountable towards ruler and expected to be honest and fair. ये एक्सपेक्ट किया जाता था कि ये हमेशा ईमानदार है, ठीक है, राजा के प्रति वफादार है। अब नेक्स्ट देखिए, selection and qualification of amatya. अमात्य यानी कि मिनिस्टर के तौर पर किसे चुना जाता था, क्या थे क्वालिफिकेशन। तो मिनिस्टर बनने के लिए जो क्वालिफिकेशन थी वो ये थी कि वो पर्सन एजुकेटेड हो इकोनॉमिक्स में, ठीक है, इकोनॉमिक्स की उसको नॉलेज हो, लॉ यानी कि कानून की नॉलेज हो, पॉलिटिक्स एंड एथिक्स की नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है। अच्छा, जो किंग के मिनिस्टर्स होते थे अमात्य, उनका क्या रोल था पॉलिसी फॉर्मुलेशन में, मतलब कि नीतियाँ बनाने में, ठीक है। तो वो प्रोवाइड करते थे इनपुट ऑन पॉलिसी मैटर, जैसे राजा को कोई भी किसी भी चीज़ पर नियम बनाना हो, ठीक है, या फिर अगर सपोज़ कीजिए कोई भी किंग है उसको टैक्स के ऊपर कोई भी पॉलिसी बनानी है तो वो अपने मिनिस्टर्स को बुलाएगा, अमात्य को, ठीक है, एंड उससे बोलेगा कि टैक्स से रिलेटेड उसको इनपुट प्रोवाइड करें, ठीक है, जानकारी प्रोवाइड करें कि वर्तमान में कितना टैक्स लिया जा रहा है, कितने लोग टैक्स पे कर रहे हैं, कितने लोग नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो इन सब में जानकारी निकालने में, इनपुट प्रोवाइड करने में, किंग को पॉलिसी बनाने के लिए इनपुट प्रोवाइड करवाने में सबसे अहम भूमिका मिनिस्टर्स की ही थी, ठीक है। ड्राफ्टिंग लेजिस्लेशन, कई बार क्या होता था, मिनिस्टर जो थे वो राजा को सलाह देते थे कि राजा को कोई नया कानून बनाना चाहिए, ठीक है, तो उसके लिए उनको ड्राफ्ट करना पड़ता था लेजिस्लेशन, मतलब कि जिस भी विषय पर वो कानून बनवाना चाहते हैं उसके बारे में उनको राजा को इन्फॉर्मेशन देनी होती थी, ठीक है। Implementing rulers vision for governance, राजा जो है उसकी पॉलिसीज़ को वो इम्प्लीमेंट करते थे। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट होता है राष्ट्र। राष्ट्र क्या था? कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट ऑफ स्टेट। राष्ट्र जो है वो स्टेट का निर्माण करने में बहुत ही महत्वपूर्ण कारक था, ठीक है। इंटीग्रेटेड इकोनॉमिक सिस्टम, हर राष्ट्र में क्या होता था, एक इंटीग्रेटेड इकोनॉमिक सिस्टम होता था जो कि गवर्न होता था एक रूलर के द्वारा। जितने भी राष्ट्र हैं उसमें गवर्नेंस के लिए रूलर यानी कि किंग की ज़रूरत होती है, विदाउट किंग कोई भी राष्ट्र नहीं चल सकता, ठीक है। Embodies the moral and political entity, हर एक राष्ट्र की एक पॉलिटिकल एंड मोरल एंटिटी होती है, ठीक है। ये किसने कहा है? brihaspati ने अपनी statecraft की पॉलिसी में, ठीक है। नेक्स्ट देखिए दुर्ग। दुर्ग क्या होता था? दुर्ग फोर्टिफाइड स्ट्रक्चर होता था, मतलब कि किलेबंदी की होती थी, उसी को दुर्ग कहा जाता था। यूज्ड फॉर डिफेंसिव पर्पस, इसको डिफेंस के लिए, बचाव के लिए बनाया जाता था। Represent importance of protecting state, ये रिप्रेजेंट करता है कि उस टाइम पर स्टेट को प्रोटेक्ट करना कितना ज़रूरी होता था, ठीक है।
brihaspati ने एम्फेसाइज किया है need for rulers to maintain well fortified state, मतलब कि brihaspati ने काफ़ी जोर दिया है कि हर रूलर को एक वेल फोर्टिफाइड स्टेट बनवाना चाहिए डिफेंस के लिए, ठीक है, जो अच्छे से फोर्टिफाइड हो। हर रूलर को अपने स्टेट में फोर्टिफिकेशन करवाना चाहिए for the purpose of protection, ठीक है। It was seen as symbol of rulers preparedness of battle. इसको एक तरीके से सिंबल के तौर पर देखा जाता था कि जो राजा है वो कितना प्रिपेयर है बैटल के लिए, युद्ध के लिए, ठीक है, कि कल को उस पर कोई आक्रमण कर दे तो वो कितना तैयार है। Safeguarding state against potential invasion और अटैक। ये जो, अ, दुर्ग होते थे ये स्टेट का डिफेंस करते थे, किसके अगेंस्ट? इन्वेजन के अगेंस्ट, ठीक है, कि कोई बाहर की कंट्री आकर इन्वेजन ना कर दे। ठीक। तो हमारा जो नेक्स्ट एलिमेंट था जो कि किसी भी स्टेट के कॉन्स्टिट्यूशन में काफ़ी इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है, किसी भी स्टेट को कॉन्स्टिट्यूट करने में एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है, वो है कोष, ठीक है। कोष का मतलब क्या होता है? स्टेट वेल्थ या फिर ट्रेजरी, यानी कि खजाना। हर राज्य के राजा के पास एक राजकोष होता था, ठीक है, यानी कि एक खजाना होता था जिसमें वो जनता से टैक्स कलेक्ट करके जो भी उसको पैसा मिलता था या फिर जो भी उसको, अम, तोहफे के रूप में दूसरे देश से मिलता था या जनता से उसे जो भी टैक्स मिलता था वो सारा रिवेन्यू उसमें वो कलेक्ट करता था, ठीक है। तो हर स्टेट में ट्रेजरी होती थी, स्टेट वेल्थ, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता था स्टेट के डेवलपमेंट में, ठीक है। Play a crucial role in governance. Governance में, शासन में इसका बहुत महत्वपूर्ण भूमिका थी। Prosperity of state depend upon treasury. State की प्रोस्पेरिटी ट्रेजरी पर ही डिपेंड करती थी। किसी स्टेट में जितनी ट्रेजरी होगी वो स्टेट उतना प्रोस्पेरस होगा, ठीक है। Proper management of kosh ensure financial stability. अगर कोष की, राजकोष की प्रॉपर मेंटेनेंस की जाए, प्रॉपर मैनेजमेंट किया जाए, तो ही कोई भी स्टेट फाइनेंशियल स्टेबिलिटी अचीव कर सकता था। फाइनेंशियल स्टेबिलिटी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट था कि कोष की प्रॉपर मैनेजमेंट हो, ठीक है। अच्छा, कोष में जो पैसा होता था उसका यूज़ करके किंग जो है वो क्या करता था, infrastructure, defence and public welfare में इन्वेस्ट करता था, उसको और भी ज़्यादा इम्प्रूव करता था, ठीक है। It help ruler to fulfil their duty and serve people. कोष जो है उसमें जो खजाना होता था उससे किंग को हेल्प मिलती थी कि वो अपनी ड्यूटी अच्छे से निभा पाए, लोगों की मदद कर सके, लोगों के लिए काम कर सके, ठीक है।
चलिए जो नेक्स्ट है वो है दंड। दंड का मतलब होता था पनिशमेंट, ठीक है। Use of force by state to punish. State जो है वो लोगों को पनिश करने के लिए, जो लोग कोई ऑफेंस करते थे उनको पनिश करने के लिए दंड देता था, फोर्स का यूज़ करता था, ठीक है। To maintain law and order, अपनी स्टेट में, अपने राज्य में, अपनी कंट्री में लॉ एंड ऑर्डर यानी कि कानून और न्याय व्यवस्था को मेंटेन करने के लिए भी इसका यूज़ होता था। एडमिनिस्टर जस्टिस, लोगों को न्याय प्रदान करने के लिए, ठीक है। brihaspati बोलते हैं किंग शुड यूज़ दंड judicially within the boundaries of dharma, मतलब कि राजा जो है उसको दंड का यूज़ बहुत ही जुडिशियली करना चाहिए अपने धर्मा की बाउंड्री में रहकर। मतलब कि राजा को इतना ज़्यादा भी हिंसक नहीं हो जाना चाहिए कि वो किसी व्यक्ति को छोटी सी गलती का बहुत ही बड़ा दंड दे दें, ठीक है। राजा को दंड देते समय बहुत ही सोच विचार करना चाहिए एंड हर व्यक्ति को न्यायिक रूप से ही जुडिशियली अच्छे से सोच विचार करके ही कोई भी दंड देना चाहिए। अपने धर्म की सीमा को पार किए बिना किसी व्यक्ति को दंड देना चाहिए, ठीक है। इन्फोर्समेंट ऑफ लॉ, मतलब कि कानून के इन्फोर्समेंट के लिए, कानून के पालन के लिए भी दंड काफ़ी इम्पोर्टेंट होता था, क्योंकि अगर लोगों को उनकी गलती करने पर दंड नहीं दिया जाएगा को जाएगा तो लोगों के अंदर डर नहीं बैठेगा, डर नहीं बैठेगा तो लोग क्या करेंगे, अपनी मनमानी करेंगे, ठीक है। इम्पोजिशन ऑफ पेनल्टीज़, लोगों के ऊपर पेनल्टीज़ लगाई जाती थी, ठीक है। To maintain social harmony, social harmony को मेंटेन करने के लिए भी दंड का सहारा लिया जाता था कि आपसी भाईचारा, सामाजिक भाईचारा बना रहे। To maintain a stable and ethical society, एक स्टेबल और एथिकल सोसाइटी के लिए भी दंड देना ज़रूरी था। चलिए तो अब हमारा जो लास्ट टॉपिक है सब, ये सेवन एलिमेंट्स का, brihaspati ने जो सेवन एलिमेंट्स बताए थे स्टेट को कॉन्स्टिट्यूट करने वाले, उसका लास्ट जो टॉपिक है वो है मित्र, ठीक है। मित्र कौन होता था? मित्र यानी कि फ्रेंडशिप। मित्र का कॉन्सेप्ट किसको डिनोट करता है? फ्रेंडशिप को। अलायंसेस, पीसफुल रिलेशन, राजा जो है उसको इंश्योर करना होता था कि दूसरी कंट्रीज़ के साथ उसके पीसफुल रिलेशंस हो, ठीक है। राजा जो है वो दूसरी कंट्रीज़ के साथ मिलकर अलायंस भी बना सकता था। अलायंस मतलब कि एक तरीके से ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स, ठीक है, दोस्तों का समूह, ठीक है। बहुत सारी कंट्रीज़ जब आकर फ्रेंडशिप कर लेती थी तो उसे अलायंस कहा जाता था, आप ये मानकर चलिए, ठीक है। अच्छा, डिप्लोमेसी मतलब कि कूटनीति की भी राजा को समझ होनी चाहिए, ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है। brihaspati बोलते हैं कि राजा जो है उसको डिप्लोमेसी की भी समझ होनी चाहिए, ठीक है, कूटनीति की। Brihaspati highlight significance of maintaining friendly relation with neighbouring state. Brihaspati highlight करते हैं कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी सिग्निफिकेंट है कि राजा जो है वो दूसरे नेबरिंग स्टेट्स के साथ फ्रेंडशिप बनाए रखें।
ठीक है, स्ट्रेटजिक अप्रोच, अगर दूसरे स्टेट जो है वो राजा के दोस्त नहीं है तो उनको दोस्त बनाने के लिए स्ट्रेटजिक अप्रोच अपनानी चाहिए, कोई रणनीति बनानी चाहिए, या फिर अगर दूसरे स्टेट से युद्ध करना है तो उसके लिए कोई स्ट्रेटजी तैयार करनी चाहिए राजा को। तो ये brihaspati का मानना था। ठीक है, हेल्पिंग द रूलर, राजा की, अ, राजा को क्या करना चाहिए, दूसरे देश के जो रूलर्स हैं उनकी हेल्प करनी चाहिए ताकि रिलेशन अच्छे हों। ठीक है, Brihaspati emphasize the importance of diplomatic skill. Brihaspati emphasize करते हैं डिप्लोमेटिक स्किल्स के ऊपर कि डिप्लोमेटिक स्किल्स जो है वो हर राजा के अंदर होनी चाहिए। Without diplomatic skills a person can not govern effectively. ठीक है, बिना डिप्लोमेटिक स्किल्स के एक पर्सन अच्छे से शासन नहीं कर सकता। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स थे जो कि brihaspati ने बताए अपनी थ्योरी में स्टेट के बारे में, काफ़ी इंपॉर्टेंट एग्जाम में पूछे जाते हैं अक्सर। तो मुझे उम्मीद है वीडियो आपको यूज़फुल लगी। ऐसे वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you very much.